नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। अभी 18 जून 2024 को जो ugc net jrf का एग्जाम हुआ था, जो बाद में रद्द हो गया, तो उसके क्वेश्चन पेपर को देखते हुए आज मैं प्रश्न पत्र का विश्लेषण करूंगा कि क्वेश्चन पेपर का ट्रेंड क्या है आजकल। वास्तव में पहले जब ugc net jrf का एग्जाम होता था तो कंपेरेटिवली थोड़ा आसान प्रश्न आ जाता था, प्रश्न बहुत सरल होते थे प्राय अभी की तुलना में। लेकिन वर्तमान समय में आपको अवधारणाओं का पूरी तरह से आपके मन में स्पष्टता होनी चाहिए और आपको टेक्स्ट बुक को भी पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। तो जो लोग नए एस्पिरेंट्स हैं या फिर पुराने हैं जो पहले से तैयारी कर रहे हैं या फिर जो बिल्कुल नए सिरे से तैयारी करना चाहते हैं, तो मैं आज आप लोगों को प्रश्न पत्र के आधार पर बताऊंगा कि ugc net jrf hindi द्वितीय प्रश्न पत्र की तैयारी कैसे करें। मेरे पास एक प्रश्न पत्र है, लेकिन उसमें चूंकि वाटर मार्क लगा हुआ है किसी का, तो मैं उसको आपको दिखा नहीं सकता, आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं। उस प्रश्न पत्र के आधार पर मैं क्वेश्चन पेपर के ट्रेंड का विश्लेषण करूंगा और उसी के आधार पर आपको तैयारी करनी है ताकि आप बहुत ही आसानी से इस एग्जाम को क्वालिफाई कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें 18 जून 2024 को जो प्रश्न पत्र आया था हिंदी का, उसमें जो पहला प्रश्न था, संस्कृति के चार अध्याय के विभिन्न प्रकरणों के शीर्षकों को पहले से बाद के क्रम में लगाइए। अब देखिए, संस्कृति के चार अध्याय जो किताब है रामधारी सिंह दिनकर जी की, तो इसमें जो अलग-अलग अध्याय हैं तो इनको आप क्रम में लगाना है। तो मतलब आप जब किताब पढ़ रहे हैं तो उसके अध्याय को भी ध्यान में रखना है। इससे आपको यह पता चला कि जब भी आप कोई किताब पढ़ रहे हैं, चाहे शेखर एक जीवनी पढ़ रहे हैं, चाहे अंधा युग पढ़ रहे हैं, या चाहे भारत दुर्दशा, जो भी पढ़ रहे हैं, उसमें आपको प्रकरण आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। दूसरा है, छायावाद के संबंध में इनमें से कौन से कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। मतलब छायावाद के संबंध में जब आप विभिन्न आलोचकों के की अवधारणाओं के विचारों का अध्ययन करते हैं, छायावाद नहीं किसी भी मार्क्सवाद हो, छायावाद हो या फिर कोई अन्य वाद हो हिंदी कविता की, तब आपको क्या है ध्यान रखना है कि किस आलोचक ने क्या कहा है और क्या नहीं कहा है। तो इससे यह पता चला, आलोचना पढ़ते समय भी आपको आलोचक के जो वक्तव्य हैं, उन्होंने जो कहा है उसको आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न था, किस काव्यशास्त्री ने काव्यासाद, काव्यास्वादन की अंतिम स्थिति को भोजकत्व कहा है। तो भोजकत्व व्यापार, भावकत्व व्यापार, इन सब चीज़ों को आपको याद रखना है। मतलब आप पढ़ते समय आप कैजुअल तरीके से आपको तैयारी नहीं करनी है, आपको बहुत ही गहराई से अध्ययन करना है विभिन्न अवधारणाओं को, साधारणीकरण से संबंधित है यह। इसके बाद जिंदगी नामा उपन्यास में आए इन गीतों मुखड़ों को उपन्यास में आने के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए।
अब जब आप जिंदगी नामा उपन्यास का जब आप पढ़ रहे हैं तब आप उसको ध्यान से पढ़ना है, एक दो बार पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो इससे आपको यह पता चलता है कि टेक्स्ट बुक को जितने भी उपन्यास लगे हुए हैं ugc net jrf में, पहले आपको टेक्स्ट बुक को पढ़ना है, तभी आप प्रश्नों को हल कर पाएंगे। तो अब किसी गाइड के माध्यम से यदि आप तैयारी करें तो वो तो ठीक है, लेकिन आपको टेक्स्ट बुक को पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। तो टेक्स्ट बुक को आपको पढ़ना पड़ेगा, तभी प्रॉपर ऑर्डर में आप लगा पाएंगे। किसी गाइड वगैरह में यह सब उत्तर आपको प्रायः नहीं मिलते हैं। इसके बाद ध्रुव धर्मशास्त्र रामगुप्त से ध्रुव स्वामिनी के मोक्ष की आज्ञा देता है। इस संवाद में मोक्ष शब्द का उचित अर्थ है। तो मोक्ष शब्द मतलब तलाक की आज्ञा देता है, तलाक या फिर विवाह विच्छेद जिसको हिंदी में कहते हैं। तो ये जो ध्रुव स्वामिनी जो नाटक है इसको भी आपको ध्यान से पढ़ना है। बार बार मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ, टेक्स्ट बुक को आप जरूर पूरा पढ़ें, इससे दो फायदा होगा। ये तो ugc net jrf का एग्जाम आपका क्लियर हो ही जाएगा, और इसके बाद यदि आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम की भी तैयारी करते हैं तब आपको बहुत ज़्यादा सहूलियत होगी। तो जितने भी नाटक हैं और निबंध हैं और आपके उपन्यास हैं, कहानी हैं जो लगे हुए हैं, इसको आप पूरी तरह से आपको थारोली पढ़ना पड़ेगा ए टू जेड। इसका सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं है, बाद में आप देखेंगे कि इसका आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। इसके बाद सरोज स्मृति कविता की इन पंक्तियों को कविता में आने के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए। सरोज स्मृति निराला का शोक गीत है, जो हिंदी साहित्य का सर्वश्रेष्ठ शोक गीत माना जाता है। इसमें इन्होंने, इन्होंने उनकी जो पुत्री जो गुजर गई थी अठारह साल की उम्र में, उसके ऊपर उन्होंने इसको लिखा है। तो किस क्रम में ये पंक्तियाँ आई हैं, मतलब ugc net jrf किस बात पर जोर दे रहा है कि छात्र टेक्स्ट बुक को पूरा पढ़ें। बिना टेक्स्ट बुक को पढ़े खाली गाइड से यदि कोई तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए रास्ता बहुत ही कठिन है, लगभग असंभव है इसको क्लियर कर पाना। तो टेक्स्ट बुक को आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। और टेक्स्ट बुक पढ़ते समय आप इन सबको अंडरलाइन कर लीजिए। टेक्स्ट बुक में जहाँ जहाँ जिस ईयर में आए हुए हैं ना, ये पंक्तियाँ आई हुई हैं, उसको आप अंडरलाइन करके वहाँ पर आप पेंसिल से आप लिख दीजिए कौन से वर्ष में पंक्तियाँ पूछी गई हैं, इससे आपको आसानी हो जाएगा। इसके बाद है अगला, अपनपो आप ही बिसरो जैसे सोनहा कांच मंदिर में भरमत भूखी मरो। कबीर की उपर्युक्त पंक्तियों में सोनहा शब्द का उचित अर्थ है। तो ये सब आपको पता चलेगा जब आप टेक्स्ट बुक को पढ़ेंगे तो। इसके बाद है सूची एक के साथ सूची दो का मिलान करिए। गवई गांव की गंध यथासंभव, शिखरों के सेतु, वे और होंगे जो मारे जाएंगे। तो विभिन्न प्रकार के जो निबंध संग्रह हैं या फिर संस्मरण हैं या फिर यात्रा वृत्तांत हैं, जो भी हैं, तो इनको आपको याद रखना है कि किसने लिखा है। चाहे आत्मकथा हो, चाहे जीवनी हो, चाहे संस्मरण हो, चाहे रिपोर्ताज हो, जो हिंदी गद्य की जो विभिन्न सारी विधा, विभिन्न विधाएं हैं उसके लेखक कौन कौन से हैं। जैसे रेखा चित्र, संस्मरण, यात्रा साहित्य, आत्मकथा, जीवनी, रिपोर्ताज, डायरी, या फिर आलोचना ग्रंथ है तो भी, और कविता या कहानी है तो भी आपको उनके लेखक का नाम आपको ध्यान में रखना है, इससे यह पता चला। इसके बाद अगला क्वेश्चन है।
सूची एक के सूची दो के साथ मिलान कीजिए। तो संवाद या गीत की पंक्तियां दे दिया गया है और राइट साइड में क्या है, किस वक्ता या किस पात्र ने कहा है। जैसा चना हाकिम सब जो खाते सब पर दूना टिकस लगाते, तो गोवर्धन दास ने कहा है कि घासीराम ने कहा है कि मछली वाली ने कहा है, महंत ने कहा है। तो ये जो आपके इसमें जो नाटक जो भी लगे हुए हैं आपके, उसमें किस पात्र ने कौन सा संवाद कहा है, कौन सी कविता कही है, यह आपको ध्यान में रखना बहुत ही जरूरी है। जैसे यहाँ हिंदी नाटक है, हिंदी नाटक और रंगमंच का विकास, तो इन सब बातों को आपको जब तक आप टेक्स्ट बुक को नहीं पढ़ेंगे आप ये सब बनना आपके लिए मुश्किल है। तो मैं आपको बता देता हूँ एक बार। तो जब भी आप कोई नाटक वगैरह पढ़ रहे हैं, जैसे कि हिंदी नाटक में आपका भारत भारतेंदु हरिश्चंद्र का अंधेरा नगरी भारत दुर्दशा, तो जिस जिस पात्र ने यह संवाद कहे हैं उसको आपको ध्यान में रखना है, उनकी कविता को ध्यान में रखना है। मैं खाली पैटर्न पर चिंता, मैं पैटर्न पर खाली बात कर रहा हूँ, ज़्यादा मैं आपको डिटेल में चर्चा नहीं कर रहा हूँ अभी, सॉल्व सॉल्व नहीं कर रहा हूँ क्वेश्चन पेपर को। निम्न में से किन आलोचना पुस्तकों के लेखक मुक्तिबोध हैं? तो इसे क्या पता चला, विभिन्न आलोचकों के जो ग्रंथ हैं उनकी रचनाओं को आपको याद रखना है। नई कविता का आत्मसंघर्ष तथा अन्य निबंध, लघु मानव के बहाने हिंदी कविता, इतिहास और परंपरा, इन किताबों के नाम दिए हैं। मतलब विभिन्न आलोचकों ने कौन से आलोचना ग्रंथ लिखे हैं, इसको आपको याद कर लेना है। इसके बाद जब तक भाषा बोलचाल में थी तब तक वह भाषा देश भाषा ही कहलाती रही। जब वह भी साहित्य की भाषा हो गई तब उसके लिए अपभ्रंश शब्द का व्यवहार होने लगा। यह कथन किसका है? तो भाषा के संबंध में, अपभ्रंश के संबंध में किस आलोचक ने यह बात कही है, तो इसको आपको ध्यान से पढ़ना होगा। इसके बाद निम्नांकित चरित्रों को तत्संबंधी उपन्यासों के प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए। तो ये जो उपन्यास है उनका चरित्र आपको दे देगा, कोई पात्र आपको दे देगा उपन्यास का, और वह कब प्रकाशित हुआ। मतलब जैसे कोई भी उपन्यास आपको दे देगा और उसके जो विभिन्न प्रकार के जो पात्र हैं, जो जो पात्र उसमें आए हुए हैं उनके, तो वे पात्र किस उपन्यास में आए हैं, तो पहले प्रकाशित हुआ तो पहला उसका नाम लिखना है, फिर बाद में लिखना है। तो उनके प्रकाशन क्रम के आधार पर आपको क्या करना है, पात्रों को जमाना है। तो आपको मालूम होना चाहिए कि गोदान कब लिखा गया, या फिर और भी जितने भी उपन्यास आपके लगे हुए हैं, एक बार मैं बता देता हूँ आपको जो उपन्यास है इसमें, उन उपन्यासों के पात्रों को आपको ध्यान, हिंदी उपन्यास है ना, प्रेमचंद पूर्व हिंदी उपन्यास प्रेमचंद के दौरान, अब इतनी सारी बातें मुझे भी याद नहीं रहती हैं। तो जो भी उपन्यास आपके में लगे हुए हैं, जैसा गोदान है, अज्ञेय की शेखर एक जीवनी है, हजारी प्रसाद द्विवेदी की बाणभट्ट की आत्मकथा है, मैला आंचल है, झूठा सच है, मानस का हंस, तमस। तो आपको क्या याद रखना है, कौन से पात्र हैं, पुरुष पात्र और नारी पात्र दोनों को आपको अलग अलग याद रखना है। तो जितने भी उपन्यास हैं उनके पात्रों को आपको याद रखना है और उनका प्रकाशन वर्ष, इसके साथ ही लेखकों और कवियों का जो जीवन काल है उसको भी आपको याद रखना है। इसके बाद है भारत दुर्दशा नाटक के विभिन्न गीतों के ऊपर शैली राग का नाम दिया गया है। निम्न में से किन किन का प्रयोग इस नाटक में है? तो भारत दुर्दशा में जो जो कविताएं आई हैं वो कौन से राग रागनी में निबद्ध हैं, है ना, शैली या राग, उसके बारे में आपको लिखना है, तो ये आपको मालूम होना चाहिए। मतलब कुल मिलाकर ugc net jrf का पैटर्न ऐसा है कि जब तक आप टेक्स्ट बुक को नहीं पढ़ेंगे आप प्रश्नों को हल नहीं कर पाएंगे, तो ध्यान से आपको पढ़ना है। इसके बाद अर्धमागधी प्राकृत के संबंध में सत्य कथन है, तो अपभ्रंश के बारे में आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा, अर्धमागधी के बारे में तो आप डिटेल में पढ़े रहेंगे तभी आपको पता चलेगा। मतलब अपभ्रंश है, अवहट्ठ है, या फिर प्राकृत है, पाली है, इसको आपको ध्यान से पढ़ना है। देवनागरी लिपि की विशेषताएं को भी ध्यान से पढ़ना है और देवनागरी लिपि के मानकीकरण का जो प्रयास किया गया है, जो समय समय पर समितियां बनी हैं, उनको भी आपको याद करना है। आधे अधूरे नाटक में वर्णा नामक युवती का उल्लेख कौन करता है? आधे अधूरे नाटक को आप ध्यान से पढ़ेंगे तब पता चल पाएगा कि किस पात्र ने वर्णा का उल्लेख किया है। इसके बाद है सूची एक के साथ सूची दो का मिलान करिए। इसमें राइट साइड में विशेषण के प्रकार दिया है, लेफ्ट साइड में विशेषण दिया है, जैसे अच्छा, सर्वास, कुछ हुआ। तो आपको विशेषण का चैप्टर भी आपको ध्यान में रखना है। सार्वनामिक विशेषण है कि परिमाणवाचक विशेषण है कि गुणवाचक विशेषण है कि संख्यावाचक विशेषण है। मतलब हिंदी का जो प्रारंभिक जो व्याकरण है उसको आपको तैयार करना है। कोई भी प्रश्न ऐसा नहीं है जिसकी आप उपेक्षा करेंगे, एक एक प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके बाद है भीतर तो कदम रख दिया पर सहसा सहम गई, जैसे वह किसी अंधेरे कुएं में अपने आप कूद पड़ी हो। ऐसा कुआं जो निरंतर पतला होता गया है और जिसमें पानी की गहराई पाताल की परतों तक चली गई हो, जिसमें पड़कर वह नीचे धंसती चली जा रही हो। यह कथन किस कहानी से लिया गया हो, लिया गया है? तो कोसी का घटवा, राजा निर्बंसिया, अपना अपना भाग्य, ये सब कहानियां यहाँ पर दी गई दी गई हैं, नाम इनके नाम दिए गए हैं परिंदे। तो इससे क्या पता चलता है, कहानियों में भी आपको अंदर से क्वेश्चन आएगा, आपको ध्यान रखना है किस पात्र का यह कथन है, किसने कहा या फिर किस कहानी से यह लिया गया है। निम्नलिखित में कौन सा स्थान बांगरू बोली का क्षेत्र माना जाता है? तो हिंदी के जो उपभाषाएं हैं उनके उनसे संबद्ध जो बोलियां हैं उनके क्षेत्र का नाम आपको याद करना है। मतलब पांच उपभाषाएं हैं हिंदी की, वो कौन कौन से क्षेत्र में बोली जाती हैं उसको पूरी तरह से आपको तैयार करना है। किसी भी प्रश्न की आप उपेक्षा नहीं कर सकते। इसके बाद एक यहाँ पर पंक्ति दी गई है, हिया जरत रहत दिन रैन, आम की डरिया कोयल बोले तनिक न आवत चैन। यह गीत गोदान में कौन सा पात्र गाता है? मतलब जितने भी उपन्यास हैं, गोदान है या फिर मैला आंचल है, झूठा सच है, तमस है, राग दरबारी, जिंदगी नामा, आपका बंटी, जिसमें भी पंक्तियां आ रही हैं, कविताएं आ रही हैं, तो उनको याद रखना है किस पात्र के द्वारा कौन पंक्तियां बोली जा रही है, गाई जा रही है। तो इसको तो आप बार बार पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। एक बार तो आपको टेक्स्ट बुक को पढ़ना ही पड़ेगा और ये जो पंक्तियां आई हुई हैं परीक्षा में उसको आप अंडरलाइन कर लें, वहाँ पर ब्रैकेट में आप पेंसिल से आप मार करके लिख लें कि कब यह पंक्ति पूछी गई है। तो पढ़ते पढ़ते यह भी ध्यान रखना है। इसके बाद अमृतसर में अनजान लड़की से क्या तेरी कुड़मई हो गई, यह सवाल पूछते वक्त लहना सिंह की आयु थी। तो यह जान रहे हैं अब उसने कहा था, कहानी से लिया गया है।
तो उस समय लहना सिंह की आयु क्या थी, लहना सिंह की उस समय उम्र, उम्र क्या थी। अब ये देखिए इतने अंदर की चीज़ पूछी गई है आपको, तो चंद्रधर शर्मा जी की कहानी है, उसने कहा था, तो बहुत ही अंदर से प्रश्न आ रहे हैं। मतलब ugcnetjrf NET का जो पैटर्न है वह क्या हो गया है, टेक्स्ट बुक को पढ़ना इन्होंने अनिवार्य कर दिया है। जब तक आप टेक्स्ट बुक को नहीं पढ़ेंगे क्वेश्चन नहीं बनने वाला है। शेखर एक जीवनी के अनुसार शेखर द्वारा बनाई गई समिति एंटीगोनम क्लब के प्रमुख सदस्य थे। तो शेखर एक जीवनी केवल भाग एक आपके सिलेबस में है, तो इसको आपको भाग एक को आपको पढ़ना पड़ेगा। इसको आपको पढ़ने में आनंद भी आएगा जिनको मनोविज्ञान में रुचि है। अब आपको रुचि हो चाहे मत हो, सभी उपन्यास और सभी रचनाओं को आपको पढ़ना होगा। आगे चलकर इसके आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। शेखर एक जीवनी को पढ़ना पड़ेगा। मेरी तिब्बत यात्रा के खंडों को पहले से बाद के क्रम में लगाइए। तो मेरी तिब्बत यात्रा यात्रा वृत्तांत है, तो इसमें जो विभिन्न खंड आए हुए हैं उनको आपको सीरियल नंबर में जमाना है। मतलब जब भी आप कोई किताब पढ़ रहे हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, पूरा सीरियल नंबर से उनके अध्याय को, उनके खंडों को ध्यान रख, याद रखना पड़ेगा। तो मेरी तिब्बत यात्रा राहुल सांकृत्यायन का है ये, मेरी तिब्बत यात्रा। तो इसमें जो खंड हैं, जो अध्याय हैं, कुछ भी आप पढ़ाई कर रहे हैं, आप नोट्स बना लीजिए, उनके खंडों को प्रॉपर ऑर्डर में लिख लीजिए। और ये जो कवि या लेखक हैं उनके जीवन काल को भी आपको याद रखना है, कब इनकी जन्म हुई, कब इनकी मृत्यु हुई। इसके बाद है एक साहित्यिक की डायरी के अध्याय, कलाकार की व्यक्तिगत ईमानदारी, एक के एक पात्र यशराज की शैक्षणिक योग्यता क्या थी। अब एकदम डीप क्वेश्चन है ये। जब तक आप एक साहित्यिक की डायरी को बहुत गंभीरता से नहीं पढ़ेंगे तब तक आपके लिए इस प्रश्न को बना पाना बहुत ही मुश्किल होगा। इसके बाद एक साहित्यिक की डायरी के अध्यायों के शीर्षकों को पहले से बाद के क्रम में लगाइए। मतलब अब जो भी किताब आप पढ़ रहे हैं, कोई भी किताब आप पढ़ रहे हैं, उसमें जो अध्याय हैं, जो प्रकरण हैं, चाहे विभिन्न सर्ग हैं, जैसे आप कामायनी के विभिन्न सर्ग हैं या फिर साकेत के विभिन्न सर्ग हैं, या कोई भी किताब पढ़ रहे हैं संस्कृति के चार अध्याय, मतलब जो भी किताब आप पढ़ रहे हैं उनमें जितने भी अध्याय हैं, खंड हैं, उनको प्रॉपर ऑर्डर में याद रखना है, चाहे अंधा युग हो चाहे जो भी हो। तो ये हो गया। असाध्य वीणा में, असाध्य वीणा कविता में वर्णित प्रियंवद के नीरव एकालाप में आए संबोधनों को पहले से बाद के क्रम में लगाइए। एकालाप मतलब जो संबोधित करता है अकेले, ओ दीर्घकाय, ओ स्वर संभार, ओ शरण, ओ विशाल तरु, ओ रस प्लावन। तो असाध्य वीणा जब आप कविता आप पढ़ेंगे तो इसको भी ध्यान से आपको पढ़ना है कि किस प्रकार उन्होंने एड्रेस किया है। इसके बाद इनमें से कौन तेरहवीं शती में मुख्य काव्य शास्त्री के रूप में प्रसिद्ध हुए? तो इससे क्या पता चलता है आपको, भारतीय काव्य शास्त्र के जितने भी आचार्य हुए हैं उनके समय काल को ध्यान में रखना। आचार्य भरत मुनि का समय क्या है, आचार्य कुंतक का समय क्या है, आचार्य भट्टनायक का समय क्या है, जगन्नाथ का समय क्या है। तो जितने भी आचार्य हुए हैं उनके समय काल को ध्यान में रखते हुए आपको पढ़ना है भारतीय काव्य शास्त्र को। तो उनका जो भी कालखंड है, जिस कालखंड में वो मौजूद रहे हैं, उनकी जो समय सीमा है वह आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद सूची एक के साथ सूची दो का मिलान कीजिए। लेफ्ट साइड में दिया है पाश्चात्य काव्य शास्त्र संबंधी कृति, वेस्टर्न लिटरेरी क्रिटिसिज्म के बारे में दिया हुआ है, और राइट साइड में उनका पाश्चात्य काव्य शास्त्री, जैसे Litteraria Biographia, the Rhetorics, the Lyrical Ballads, Practical Criticism. मतलब जो पाश्चात्य काव्य शास्त्र के जो लेखक हैं उनकी रचनाओं से आपको मिलान करना है। और इसी प्रकार का प्रश्न भारतीय काव्य शास्त्र के अंतर्गत भी आ सकता है। भारतीय काव्य शास्त्री जो हुए हैं, भारतीय जो आचार्य हुए हैं, उनकी कौन सी रचनाएं हैं और उनके लेखक कौन है, तो उनको सही जोड़ी जमाने के लिए आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद सतपुड़ा के जंगल कविता में किस वाद्य यंत्र का उल्लेख हुआ है, तो इसको तो आप कविता पढ़ेंगे तभी आपको पता चलेगा। इसके बाद है सूची एक के साथ सूची दो का मिलान कीजिए। तो लेफ्ट साइड में विभिन्न उपन्यासों के पात्र दे दिए गए हैं और राइट साइड में उपन्यास दे दिए गए हैं। तो इसका इससे क्या अर्थ निकलता है कि विभिन्न उपन्यासों को पढ़ते हुए आपको पूरे पात्रों को याद रखना है कि इस जितने भी स्त्री पात्र हैं, जितने भी पुरुष पात्र हैं, उनको आपको याद करना है, चाहे उपन्यास हो, चाहे कविता हो, चाहे कहानी हो, चाहे जो भी हो, तो पात्रों को आपको याद रखना है। जैसे ब्रज किशोर, अजय, पुनर्देई, निहाली, राइट साइड में लिखा है आपका बंटी, परीक्षा गुरु, धरती धन्ना अपना, झूठा सच। तो उपन्यास के, उपन्यास में जो भी आप पढ़ रहे हैं उनके पात्रों को भी ध्यान में रखना है, कितने स्त्री पात्र हैं, कितने पुरुष पात्र हैं। आज मैं आपको डिटेल एनालिसिस कर रहा हूँ और यही आपकी तैयारी की दिशा निर्धारित करेगी। मैं आपको यह बताना चाह रहा हूँ कि आपको पढ़ना कैसे है, चीज़ों को पढ़ते समय किन बातों को ध्यान रखना है। और टेक्स्ट बुक मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, आपको टेक्स्ट बुक अनिवार्य रूप से पढ़ना है। तो एक साल के अंदर आपका एग्जाम निकल जाएगा अधिकतम, और जो पहले से तैयारी कर रहे हैं उनका तो इसी बार ही निकल जाएगा, ठीक है। इसके बाद बिना दुख के सब निसार, बिना आंसू के जीवन भार, दीन दुर्बल है रे संसार, इसी से दया क्षमा और प्यार। यह कवितांश किस कवि द्वारा रचित है? सुमित्रा नंदन पंत, मैथिली शरणगुप्त, रामधारी सिंह दिनकर, नागार्जुन। तो विभिन्न जितने भी आपका टेस्ट यहाँ पर लगे हुए हैं टेक्स्ट बुक, उन कविताओं को आपको पूरी तरह से पढ़ना है। यदि आज का मेरा लेक्चर आप मिस कर देते हैं तो बहुत बड़ी चीज़ आप मिस कर देंगे, ठीक है। आपको शुरू से अंत तक जरूर देखना है, तभी पैटर्न स्पष्ट होगा और आपकी तैयारी को एक दिशा मिलेगी और निश्चित रूप से आप सफल होंगे। तो मेरे बाकी जितने भी लेक्चर्स आप भले देखें नहीं देखें अलग मामला है, लेकिन इसको आपको जरूर देखना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित और संपादित रचनाओं को प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए। ये क्वेश्चन पेपर आप इंटरनेट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, उसके आधार पर आप पैटर्न को समझ सकते हैं। मैं सिर्फ आपकी तैयारी को एक दिशा देने का प्रयास कर रहा हूँ कि वास्तव में पढ़ते कैसे हैं। कई छात्रों की यह गुजारिश थी कि मैं बताऊं कि पढ़ना कैसे है सर, मेरे को प्रायः पूछते हैं। Ugc net jrf की तैयारी आप विभिन्न यूट्यूब चैनल के माध्यम से भी कर रहे होंगे या फिर आप कई गाइड वगैरह भी पढ़ रहे होंगे, लेकिन टेक्स्ट बुक को पढ़ना अनिवार्य है और तैयारी कैसे करनी है यह मैं बता रहा हूँ। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की जो रचनाएं हैं, रस मीमांसा, गोस्वामी तुलसीदास, जायसी ग्रंथावली, भ्रमर गीत सार, हिंदी साहित्य का इतिहास, तो इनको इनका प्रॉपर ऑर्डर में आपको अरेंज करना है। कौन कब प्रकाशन वर्ष के अनुसार आपको जमाना है। मतलब मैं तो आपको सजेस्ट करता हूँ कि जो भी रचना आप पढ़ते हैं उनके प्रकाशन वर्ष को जरूर साइड में लिख लें, चाहे अंधा युग हो, चाहे मैला आंचल हो, चाहे गोदान हो, अब इसको आपको नोट्स बनाना पड़ेगा। लेखक का नाम, लेखक का जीवन काल, लेखक का हो गया, नाम हो गया, जीवन काल हो गया, उनकी रचना है, उनका प्रकाशन वर्ष, उस ऑर्डर में आपको लिख कर रख लेना है, चाहे जो भी पढ़ रहे हैं, उपन्यास, कहानी, एकांकी, जो भी है। इसके बाद महादेवी वर्मा के, इसके बाद मैं आता हूँ महादेवी वर्मा के निम्नलिखित में से किस निबंध संकलन का केंद्रीय विषय स्त्री की मुक्ति है। तो महादेवी वर्मा के यहाँ पर चार निबंध दिए गए हैं, भारतीय संस्कृति के स्वर, श्रृंखला की कड़ियां, साहित्यकार की आस्था तथा अन्य निबंध, क्षणदा। तो वह कौन सा निबंध है जिसमें उन्होंने स्त्री मुक्ति के विषय को उठाया है, तो पढ़ के पता चलेगा आपको। इसके बाद है मिश्र बंधुओं द्वारा रचित मिश्र बंधु विनोद कुल कितने भागों में विभक्त है। तो आप हिंदी साहित्य के इतिहास पढ़ते समय आपको सबको ध्यान में रखना है, है ना, चाहे हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास हो, चाहे मिश्र बंधु विनोद हो, या जो भी हिंदी साहित्य का इतिहास है कि वह कितने भागों में विभक्त है। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन से पात्र कोसी का घटवार कहानी के हैं। तो इससे हमको क्या पता चलता है, कहानियों के पात्रों को हमको याद रखना है, कौन सा पात्र किस कहानी का है, इसको आपको नोट्स बनाना पड़ेगा या फिर कुछ किताबों में दिया होगा, गाइड में दिया होगा, तब आपको याद रखना पड़ेगा। इसके बाद बकरी नाटक के इन गीतों को नाटक में आने के क्रम से पहले के बाद के क्रम में लगाइए। तो बकरी जो नाटक है इसमें कौन सी कविता कब आई, कौन सा, कौन सा गीत कब आया, तो जब आप नाटक पढ़ेंगे तभी पता पता चल पाएगा आपको। बकरी नाटक को आप सरस्वती दयाल सक्सेना जी का नाटक है यह, तो जब आप बकरी नाटक को पढ़ेंगे तभी आपको पता चलेगा कौन सी कविता पहले आई और कौन सी कविता बाद में आई। युगल गीत, पूजा गीत, वंदना, समूह गान, डंडा गीत। तो यूजीसी नेट क्या बोलता है कि आप भाई टेक्स्ट बुक को पढ़कर आइए, खाली गाइड के माध्यम से यदि आप तैयारी करते हैं तब आपकी सफलता बहुत ही मुश्किल है। तो इसको जब आप पढ़ेंगे तभी आपको पता चलेगा। ध्यान से आप टेक्स्ट बुक, सारे टेक्स्ट बुक आपको लेना पड़ेगा और ये किताबें बाद में भी आपके काम आएंगी। और हो सकता है जब आपने ग्रेजुएशन किया हुआ, पीजी, पीजी किया हुआ, तो बहुत सारी किताबें आपके पास पहले से होंगी, लेकिन टेक्स्ट बुक आपको पढ़ना ही पड़ेगा, चाहे आप पीडीएफ डाउनलोड कर लें कहीं से या फिर टेक्स्ट बुक खरीद लें, जो भी आपको सहूलियत हो। इसके बाद है करीमुद्दीन किस कहानी का पात्र है? दुनिया का अनमोल रतन, गैंग्रीन परिंदे, सिक्का बदल गया। तो ये कहानी के पात्र की फिर चर्चा हो रही है, पुरुष पात्र हैं। अंधा युग के अंकों को पहले से बाद के क्रम में लगाइए। जैसे मैं पहले बता चुका था, अंधा युग धर्मवीर भारती का गीति नाट्य है, तो इसमें जो अंक हैं उन अंकों को आपको क्या है सीरियल ऑर्डर में याद करना है, खाली अंकों को याद नहीं करना है, उनका क्रम क्या है, पहले कौन सा आया, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इस तरह आपको याद रखना है। इसके बाद किस जाति की सामाजिक व्यवस्था कैसी होती है उसका साहित्य भी, जिस जाति की सामाजिक अवस्था जैसी होती है उसका साहित्य भी ठीक वैसा ही होता है। जातियों की क्षमता और सजीवता यदि कहीं प्रत्यक्ष देखने को मिल सकती है तो उसके साहित्य रूपी आईने ही में मिल सकती है। यह कथन किस लेखक का है? तो इसको जब आप पढ़ेंगे समीक्षा को, आलोचना को, तब आपको पता चलेगा। इसके बाद आलोचकों के कथन को आपको ध्यान में रखना है, निबंधों को आपको ध्यान में रखना है और ध्यान से पढ़ना है।
निम्नलिखित उपन्यासों को उनके प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए। तो जो उपन्यास साहित्य है, चाहे आपके में लगे हों इसमें चाहे न लगे हों, जितने भी उपन्यास साहित्य हैं, हिंदी उपन्यास का उद्भव और विकास जब आप पढ़ रहे हैं तब आपको उनको प्रकाशन क्रम के आधार पर उनको आपको ध्यान में रखना है, याद रखना है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, कोई भी रचना आप पढ़ रहे हैं तो जो भी कवि या लेखक है उनका जीवन काल और उस रचना के प्रकाशन का वर्ष, प्रथम प्रकाशन का वर्ष आपको ब्रैकेट में लिख लेना है, आपको याद कर लेना है, तभी इस प्रश्न को आप बना पाएंगे। भारतीय काव्य शास्त्र से संबंधित निम्नलिखित ग्रंथों को उनके प्रथम प्रकाशन के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए। भारतीय काव्य शास्त्र में भी यह प्रश्न आ गया कि कौन सा ग्रंथ पहले प्रकाशित हुआ था, कौन सा ग्रंथ बाद में प्रकाशित हुआ था। तो इसे कैसे पता चलेगा? तो जो भारतीय जो आचार्य हुए हैं भारतीय काव्य शास्त्र के, उनका जीवन काल क्या रहा है, दूसरी शताब्दी के हैं, छठवीं शताब्दी के हैं, नवीं शताब्दी के हैं, कौन सी शताब्दी के हैं, वही उनका प्रकाशन काल होगा। उस आधार पर आपको याद करना है। इसको सीरियल ऑर्डर में आपको लिख लिख कर रख लेना है वो किसका समय काल कौन सा है। क्या भूलूं क्या याद करूं में आए चरित्र हैं। तो हरिवंश राय बच्चन जी की जीवनी जो चार भागों में, उनमें क्या भूलूं क्या याद करूं में आए हुए चरित्र कौन कौन से हैं। इसके बाद इसको आपको पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा। सूची एक के साथ सूची दो का मिलान कीजिए। सूची एक के साथ आपको क्या है, सूची दो का मिलान करिए। हरिवंश राय बच्चन जी का केवल आत्मकथा का यही भाग है, क्या भूलूं क्या याद करूं। इसके बाद देखिए यहाँ पर है सूची एक के साथ सूची दो का मिलान करिए बोल रहा है, इसमें बोल रहा है संवाद दिया हुआ है और आपको बताना है कि यह किसका संवाद है। कुछ नाटक हैं उनका संवाद दिया हुआ है, नाटकों के संवाद, और किस कैरेक्टर ने वह संवाद बोला है इसके आपको वहां पर मिलान करना है। जैसे धनवानों के हाथ में एक ही माप है, वे विद्या, सौंदर्य, बल, पवित्रता और तो क्या हृदय को भी उसी से मापते हैं, वह नाप माप है उनका ऐश्वर्य। तो लेफ्ट साइड में क्या दिया है, उनके संवाद दिए गए हैं पात्रों के, और राइट साइड में नाटकों के पात्र या चरित्र दिए हुए हैं। तो इस तरह आप जब पूरा पढ़ेंगे तभी आपको पता चलेगा। इसके बाद राजभाषा से संबंध में भी पर्याप्त प्रश्न आ रहे हैं। पहले राजभाषा आयोग का गठन कब हुआ था? तो पहले राजभाषा आयोग का गठन हुआ था सन 1955 में। तो राजभाषा से संबंधित प्रश्नों को बहुत अच्छे से तैयार कर लेना है, ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, ये बहुत आसान रहते हैं, इसको तो पूरा याद करके बनाना है आपको, इसमें गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए राजभाषा के संबंध में। इसके बाद सूची एक के साथ सूची दो का मिलान कीजिए। इधर अमीर खुसरो के द्वारा रचित पहेली दे दिया गया है और राइट साइड में पहेली का उत्तर दिया हुआ है। अमीर खुसरो हिंदी खड़ी बोली के प्रथम कवि हैं, पता है आपको, खड़ी बोली हिंदी के प्रथम कवि अमीर खुसरो हैं, चौदहवीं शताब्दी इनका समय काल है। लेफ्ट साइड में इनका क्या दिया गया है, पहेली दिया गया है, और राइट साइड में पहेली का उत्तर दिया है, उससे आपको मिलान करना है। इसके बाद है चकित चकत्ता चौंकी चौंकी उठे बार बार दिल्ली हर सती चितय चाही करशती है। तो इस प्रकार एक कविता दी गई है और यह पंक्तियां किस कवि की है, तो पंक्तियों को याद रखना है, कवि को याद रखना है, तो कॉमन सा प्रश्न रहता है। मतिराम भूषण, कुलपति मिश्र, नेवाज, तो रीतिकालीन ये कवि हैं, इनके बारे में यह प्रश्न आया हुआ है।
प्रयोगवाद के संबंध में इनमें से कौन से कथन नामवर सिंह के हैं? तो नामवर सिंह ने जो प्रयोगवाद की जो समीक्षा की है, आलोचना की है, तो उनके कथन कौन से हैं? पांच प्रश्न दिए हैं, उनमें आपको चूज करना है कि कौन से कथन सही है, नामवर सिंह जी के हैं। अकाल और उसके बाद, नागार्जुन की कविता अकाल और उसके बाद कविता में आए जीवों वस्तुओं को कविता में आने के अनुसार पहले और बाद के क्रम में लगाइए। तो नागार्जुन की जो कविता है अकाल और उसके बाद, उसमें विभिन्न जीवों का उन्होंने वर्णन किया है कि अकाल का क्या क्या इफेक्ट हुआ। तो कुतिया, कौवा, चूहा, चक, चक्की, छिपकली, इनको प्रॉपर ऑर्डर में लगाना है। तो जब इस कविता को पढ़े रहेंगे तभी इसको लगा पाएंगे। इसको किताबों को पढ़ना है करके आपको बोझिल होने की जरूरत नहीं है। यह just it is just a kind of entertainment, आपको पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा। चाहे जो भी आप उपन्यास पढ़ रहे हैं, कहानी पढ़ रहे हैं, इसको आप मनोरंजन के दृष्टि से भी पढ़िए, टाइम पास की दृष्टि से भी पढ़िए, बस थोड़ा गंभीरता से पढ़कर आपको समझना है। भले ही आपको बहुत भारी लग रहा होगा यह सब, लेकिन आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जब इन किताबों को पढ़ेंगे तब आपको लगेगा कि एक अलग ही दुनिया में आप चले जाएंगे। साहित्य पढ़ने में जो मज़ा है वो आपको कहीं मूवी देखने में भी एंड दूसरे एंटरटेनमेंट में आपको नहीं मिलेगा। और आप पढ़ने का शौक रखते हैं, इसलिए आप ugc net jrf की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि जीवन भर आपको पढ़ना और पढ़ाना है। एक शिक्षक कभी भी पढ़ना नहीं छोड़ता है। इसके बाद रामविलास शर्मा की निम्नलिखित रचनाओं को प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए। तो डॉक्टर रामविलास शर्मा जो प्रख्यात मार्क्सवादी आलोचक हैं, उनके विभिन्न जो आलोचनात्मक ग्रंथ हैं उनके प्रकाशन वर्ष के अनुसार उनको लगाना है। तो ये जो बहुत नामचीन लोग हैं, फेमस लोग हैं, डॉक्टर नामवर सिंह हैं, डॉक्टर रामविलास शर्मा हैं, तो इनको जो भी आप आलोचना ग्रंथ पढ़ रहे हैं इनको प्रॉपर ऑर्डर में लिख लीजिए। चाहे आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हों, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, ये बड़ी बड़ी हस्ती हैं, इनकी पूरी रचनाओं का प्रकाशन क्रम आपको मालूम होना चाहिए। इसके बाद सवा है, अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के पूर्व हुए विद्रोहों को पहले से बाद के क्रम में लगाइए। तो जो जो विद्रोह हुए हैं, आदिवासी विद्रोह, सन्यासी विद्रोह, इनको प्रॉपर ऑर्डर में लगाने को बोला गया है। इसके बाद तमस उपन्यास के अनुसार फेरी वाले इत्र फरोश पर हमला कर उसे घायल करने वाले पात्र का नाम है। तो भीष्म साहनी के तमस उपन्यास को पढ़ेंगे तभी आप इसको बना पाएंगे। तो आपको क्या करना है, इस किताब को आपको पढ़ना पड़ेगा तमस को। इसके बाद आप अगर यह सोच रहे हैं कि कोई पर्टिकुलर गाइड को पढ़कर आप यूजीसी नेट क्लियर कर लेंगे तो बहुत बड़ी गलतफहमी में है। या फिर कोई भी लेक्चर देखकर यूट्यूब में अगर आप सोच रहे हैं कि आप तैयारी कर लेंगे, मैं नहीं किसी का भी बोल रहा हूँ, हम आपको, मैं आपको गाइड कर रहा हूँ, दूसरे यूट्यूबर के बारे में मैं नहीं कह सकता, मैं आपको गाइड कर रहा हूँ आपको पढ़ना कैसे है, टेक्स्ट बुक को कैसे पढ़ना है, किस तरीके से प्रश्न बन रहे हैं, प्रश्न आपको सिलेबस का आइडिया होना चाहिए, प्रश्न कैसे बनते हैं, कहाँ से आते हैं, इसका आइडिया होना चाहिए, तभी आप निकाल पाएंगे, ठीक है ना। तो इसके बाद विज्ञान और कविता के संबंध में किस पाश्चात्य विचारक ने प्रमुखता से चर्चा की है? तो विज्ञान और कविता के संबंध में किसने निबंध लिखा है? आई ए रिचर्ड्स हैं कि टी एस इलियट हैं कि डॉक्टर जॉनसन है, कॉलरिज है, ठीक है ना, साइंस एंड पोएट्री। तो आपको देखना है किस आलोचक ने इसके बारे में विचार किया है, किस पाश्चात्य आलोचक ने।
पर्वत समुद्र अगम बीच बिहड़ घन बनढाक, किमी के भेंटो कंत तुम ना मोही पावन पाक। यह कविता जायसीकृत पद्मावत के नागमती वियोग खंड में किस मास के वर्णन के अंत में आया है? तो विभिन्न महीने का उन्होंने वर्णन किया है। नागमती विभिन्न प्रकार के जो, जो आते हैं माह आते हैं, उसमें उसकी मनोदशा क्या होती है, तो आप उसको पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा नागमती वियोग खंड में कि किस माह का वर्णन किया है, सावन का, अगहन का, भादों का या आषाढ़ का, तो उसको आपको पढ़ेंगे तभी पता चलेगा। इसके बाद नवीन चंद्र राय ने किस पत्रिका का प्रकाशन आरंभ किया था? हिंदी दीप्ति प्रकाश, ज्ञान प्रकाशिनी पत्रिका, आर्य दर्पण, देश हितैषी। तो इसके ऊपर आप, मैंने इस पर एक लेक्चर भी बनाया हुआ है कि विभिन्न पत्र पत्रिकाएं, उसके संपादक कौन थे और कब उनका संपादन किया, तो उसको आप जाकर जरूर देखें। तो पत्रिका के प्रकाशन कहाँ से हुआ, किसने किया, कब शुरू किया, ये सारी बातें आपको, और कौन कौन से अन्य संपादक थे। पत्रिकाओं को पढ़ते समय कौन पहले संपादक थे, कौन अन्य संपादक हुए, कब प्रकाशन चालू हुआ और कहाँ से यह पत्रिका प्रकाशित होती थी, इसको आपको याद करना है। इसके बाद सूची एक के साथ सूची दो का मिलान करिए। इधर उपन्यास दे दिया उपन्यासकार और राइट साइड में उपन्यास का नाम दिया गया है, जैसे इला चंद्र जोशी, यशपाल, भगवती चरण वर्मा, गुलशेर खां शानी, और राइट साइड में इनका उपन्यासों का नाम दिया है, इनके जोड़ी को मिलाना है। इसके बाद बाण भट्ट की आत्मकथा के पात्र हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जो बाण भट्ट की आत्मकथा उपन्यास है उसमें कौन कौन से पात्र हैं, कौन उसमें पात्र हैं, या तो पात्र को तो आपको याद करना ही है, विषय वस्तु क्या है, कौन से पुरुष पात्र हैं, कौन से नारी पात्र हैं, इन सबको आपको पढ़ना है। इसके बाद भूल गलती कविता में कैदी के रूप में दरबार में लाए गए व्यक्ति के बारे में आए आई इन पंक्तियों को पहले से बाद के क्रम में लगाइए। तो भूल गलती कविता उनका है मुक्तिबोध का, तो उसमें कौन कौन से पात्र पहले और बाद में लाए गए हैं, भूल और गलती कविता, तो इसको आपको पढ़ेंगे तभी आपको पता चलेगा, ठीक है ना। यहाँ पर मैं देखता हूँ मुक्तिबोध के तीन पोएम आपके सिलेबस में है, भूल गलती, ब्रह्म राक्षस और अंधेरे में। इस कविता को आपको थारोली पढ़ लेना है ए टू जेड, तभी ऐसे प्रश्न आपके उसमें बनेंगे। टेक्स्ट बुक को आप पढ़ने का आदत डालिए, बहुत ही स्मूथली आपको परीक्षा में आप सेलेक्ट हो जाएंगे। यदि आप एक बार पूरा टेक्स्ट बुक को पढ़ लेते हैं और ये जो प्रश्न जो आए हुए हैं परीक्षाओं में इस बार या फिर पहले जो भी प्रश्न आए हैं, जो भी पंक्तियाँ आई हैं, उनको आप हाईलाइट करते हुए चलिए, अंडरलाइन करते हुए, पेंसिल से लिखते हुए, मार्क करते हुए चलिए कि यह कब परीक्षा में पूछा गया है। इससे आपका रास्ता बहुत ही आसान हो जाएगा। जैसे आप मैला आंचल पढ़ रहे हैं तो उससे संबंधित जो प्रश्न आए हुए हैं उनको हाईलाइट करते हुए चलिए, लिखते हुए चलिए किनारे में, ईयर कौन से ईयर में आया हुआ है, तो बहुत ही रास्ता आपका आसान होगा, चाहे कोई भी परीक्षा आपके लिए हो। इसके बाद अरस्तु के विरेचन सिद्धांत की तुलना किस भारतीय काव्यशास्त्र के सिद्धांत से की जाती है? अरस्तु पाश्चात्य काव्यशास्त्री का विरेचन सिद्धांत, इनकी तुलना किस भारतीय काव्यशास्त्री के सिद्धांत से की जाती है? मतलब दोनों का तुलनात्मक अध्ययन आपको करना है। तो वहाँ पे हम पढ़ते भी हैं कि जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र के विभिन्न सिद्धांत हैं, इनका किस भारतीय काव्यशास्त्र के सिद्धांतों से इसकी तुलना की जाती है। तो बहुत कठिन नहीं है ये।
पढ़ेंगे तो हो जाएगा। मैं प्रश्नों पर ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ पैटर्न पर डिस्कस कर रहा हूँ। जयशंकर प्रसाद के नाटक चंद्रगुप्त में चंद्रगुप्त में चाणक्य के संवाद हैं। अब चंद्रगुप्त का आप नाटक को पढ़ेंगे तभी आप चाणक्य के संवाद को आइडेंटिफाई कर पाएंगे, तो नाटक को पढ़ना है। इसके बाद ओ महान मार्क्स के दर्शन की दर्शिका सुदर्शने प्रियदर्शनी, तुम स्वयं द्वंद्व युक्त भौतिकवाद की सिंथेसिस हो। मैला आंचल उपन्यास का यह कवितांश किसने किसके बारे में लिखा? चरित्रों के सही युग्म का चयन कीजिए। मैला आंचल में किस कैरेक्टर ने किसके बारे में यह कहा है, तो इसको आपको पढ़ना है। मैला आंचल पढ़ेंगे तब आपसे यह प्रश्न बनेगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक त्रिवेणी में निम्न कवियों पर निबंध संकलित है। या तो किसी भी गाइड में आपको मिल जाएगा कि त्रिवेणी जो उनकी पुस्तक है उसमें किन किन कवियों के बारे में उन्होंने निबंध का संकलन किया है। कबीर, जायसी, सूर, तुलसी इत्यादि। तुलसीदास रचित रामचरितमानस में राम राज्य संबंधी वर्णन की पंक्तियां हैं। तो ये तो आप पढ़ेंगे रामचरितमानस राम राज्य वर्णन तब आपको पता चल जाएगा, ठीक है। इसके बाद है सूची एक के साथ सूची दो का मिलान कीजिए। पहले चरित्र और भाई बहन, मतलब कौन सा चरित्र है। लेफ्ट साइड में आपको विभिन्न कैरेक्टर्स के नाम दिए हैं, पात्रों के नाम दिए हैं, और राइट साइड में दिया है उनके भाई या बहन कौन है। जैसे कनक है, तारा है, उर्मिला है, रतन है। और राइट साइड में या तो इनके भाई का नाम दिया है या फिर बहन का नाम दिया गया। मतलब जब भी कोई आप उपन्यास कहानी कुछ भी पढ़ रहे हैं तो भाई बहन पति पत्नी जो विभिन्न संबंध हैं उसको भी आपको ध्यान में रखना है, याद करना है। निम्नलिखित चरित्रों को तत्संबंधी नाटकों के प्रथम प्रकाशन के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए। तो यहाँ पर कैरेक्टर का नाम दे दिया है और आपको यह देखना है कि इस कैरेक्टर कौन से नाटक में संबंधित है, कौन से नाटक से संबंधित है और इस नाटक का प्रकाशन कब हुआ है। उसके प्रकाशन के हिसाब से इन कैरेक्टर को आपको अरेंज करना है, है ना। तो जो नाटक पहले प्रकाशित हुआ था उसका जो कैरेक्टर है वह पहले आ जाएगा, बाद में आने वाले बाद में आ जाएंगे। तो नाटकों को जब आप पढ़े रहेंगे तो ब्रैकेट में आपको क्या लिखना है, उनका प्रकाशन का तारीख भी लिखना है और कौन से स्त्री पात्र पुरुष पात्र ये सब आपको लिखना है। इसके बाद कामायनी के लज्जा सर्ग की पंक्तियां हैं, तो कामायनी के लज्जा सर्ग को आप पढ़े रहेंगे तब यह प्रश्न आपसे बनेगा। तो बार बार मैं आपको जोर दे रहा हूं कि जो छात्र टेक्स्ट बुक को पढ़ रहे हैं उन्हें वही बहुत ही आसानी से नेट को क्लियर कर पाएंगे, ठीक है ना। और यदि आप टेक्स्ट बुक को पढ़ना अवॉइड करेंगे, आलस करेंगे, तो फिर यह रास्ता आपके लिए बहुत ही कठिन है। तो टेक्स्ट बुक को आपको जरूर पढ़ना है। इसके बाद हिंदू नवोत्थान, मुस्लिम नवोत्थान शीर्षक प्रकरण संस्कृति के चार अध्याय के किस अध्याय में संकलित हैं? तो अब ये देखिए, ये जो प्रकरण है संस्कृति के चार अध्याय जो निबंध है रामधारी सिंह दिनकर, इसके किस अध्याय में यह शामिल है? हिंदू नवोत्थान, मुस्लिम नवोत्थान, प्रथम अध्याय में है कि द्वितीय में है कि तृतीय में है कि चतुर्थ में है?
इसके बाद सूची एक के साथ सूची दो का मिलान कीजिए। लेफ्ट साइड में कहानीकार का नाम दिया है और राइट साइड में कहानी का नाम दिया है, तो कहानीकार के नाम से कहानी के नाम को मैच करना है। राजेंद्र यादव दिए हैं, अज्ञेय, जयशंकर प्रसाद, माधवराव सप्रे। तो इनकी जब कहानीकार के कहानियों का नाम मालूम रहेगा तभी आप उन कहानियों से उनका मैच कर पाएंगे। इनमें से किस जैन आचार्य को कलिकाल सर्वज्ञ के नाम से भी जाना जाता है? तो विभिन्न जैन आचार्यों को जो विभिन्न नाम दिए गए हैं उसको आपको याद करना पड़ेगा। इतिहास तिमिर नाशक पुस्तक के लेखक कौन है? बालकृष्ण भट्ट, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन, राजा श्री प्रसाद और मिश्र बंधु। तो किताबों के नाम से संबंधित कोई भी प्रश्न आपसे डायरेक्ट छूटना ही नहीं चाहिए। कौन से किताब के लेखक कौन है, सबसे सरल प्रश्न ही आता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। मानस का हंस के उपन्यास के अंतिम अंश में तुलसीदास विनय पत्रिका के किस छंद को अंतिम छंद कहते हुए उसे गाने लगते हैं? तो मानस का हंस, इसको जब आप पढ़ेंगे तो मानस का हंस जो है तुलसीदास की जीवनी है, तो इसको आप पढ़ेंगे तभी आपको पता चलेगा। अमृतलाल, अमृतलाल नागर इसका राइटर है मानस का हंस, और यह तुलसीदास के ऊपर है, तुलसीदास की जीवनी है। और इनका जो दूसरा उपन्यास है खंजन नयन, वह सूरदास जी की जीवनी है, तो इसको आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पर आपके सिलेबस में अमृतलाल नागर का मानस का हंस। इसके बाद है बंगाल क्लब की साहित्य गोष्ठी के लिए शरद चंद्र चट्टोपाध्याय ने <clears throat> कौन सी रचना लिखी थी? तो <clears throat> Dharmveer भारती की जो किताब है उनका उपन्यास बता देता हूं मैं आपको। आवारा मसीहा जो उनका उपन्यास है उसको आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा, ठीक है। <clears throat> इसके बाद निम्नलिखित पंक्तियों में से कौन सी पंक्तियां आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध कविता क्या है से उद्धृत है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जब आप निबंध पढ़ेंगे कविता क्या है तब आपको पता चल जाएगा कि ये पंक्ति उससे उद्धृत है। इसके बाद फिर विकल हैं प्राण मेरे, यह गीत महादेवी वर्मा की किस पुस्तक में पहली बार संकलित हुआ है? तो ये महादेवी वर्मा की कविता का पढ़ेंगे तो पता चलेगा। महादेवी वर्मा महावीर प्रसाद द्विवेदी की निम्नलिखित रचनाओं को प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए। तो महादेवी, महावीर प्रसाद द्विवेदी की कुछ रचनाएं दी गई हैं यहाँ पर। कविता कलाप, कुमार संभवसार, लेखांजलि, रसज्ञ रंजन, कालिदास की निरंकुशता। तो कब प्रकाशित हुआ, प्रकाशन वर्ष के अनुसार आपको जमाना है, इसलिए मैं बोलता हूं बार बार कि प्रकाशन वर्ष जरूर ब्रैकेट में लिख कर रखें। इसके बाद हरिऔध जी द्वारा लिखित भूमिका के अनुसार हरिऔध जी प्रिय प्रवास का नाम पहले क्या रखना चाहते थे? अयोध्या सिंह उपाध्याय जी का जो प्रिय प्रवास है या खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, तो इसमें इसका नाम पहले क्या रखना चाहते थे यह पूछ रहा है, ठीक है। इसके बाद अपभ्रंश के कवि पुष्पदंत ईसा की किस शताब्दी में हुए? तो जितने भी अपभ्रंशकालीन कवि हुए हैं, चाहे प्राकृत भाषा के और या फिर पाली भाषा के जो कवि हुए हैं पहले, प्राकृत भाषा तो जैन धर्म का वो था, भाषा थी जैन धर्म की, तो ये कब इनका समय काल है यह आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद भ्रमर गीत सार के पद की प्रथम पंक्ति है।
पद के ऊपर उल्लिखित राग का नाम, तो भ्रमर गीत सार की कुछ पंक्तियां दे दी गई हैं और इसमें राग का नाम उसको आइडेंटिफाई करना है, मैच करना है। भ्रमर गीत सार में जो पंक्तियां आई हुई हैं वो कौन से राग रागनी में निबद्ध किए गए हैं, तो उसको आपको मैच करना है। मतलब भ्रमर गीत सार में आपको रागों का ध्यान रखना है, राग नट, राग काफी, राग धनाश्री, राग सारंग। इसके बाद महात्मा गांधी द्वारा व्यक्त किए गए विचार हैं, तो महात्मा गांधी के जो विचार यहाँ पर दिए हुए हैं, कौन सा विचार उनका है, कौन सा विचार उनका नहीं है, तो ये उनके बारे में जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा महावीर, महात्मा गांधी जी के बारे में। इसके बाद मैं आगे बढ़ता हूँ। सूची एक के साथ सूची दो का मिलान करिए। लेखक और यात्रा वृत्तांत, लेखकों का नाम दिया है लेफ्ट साइड में और राइट साइड में यात्रा वृत्तांत दिया है, जैसे गोविंद मिश्र, रामशरण जोशी, धर्मवीर भारती, रमेश चंद्र शाह। तो इनको यात्रा वृत्तांत के साथ इन लेखकों के नाम को मिलान करना है। इसके बाद आगरा बाजार का समापन किस नज्म से होता है? आगरा बाजार जो नाटक है इसका समापन किस नज्म से होता है, नज्म या कविता से होता है, उसको आपको बताना है। इसके बाद राजनीति साहित्य नहीं है, उसमें एक एक क्षण का महत्व है, कभी एक क्षण के लिए भी चूक जाए तो बहुत बड़ा अनिष्ट हो सकता है। यह एक संवाद दिया है नाटक का और पूछा है कि यह किस नाटक और किस चरित्र का यह संवाद है। आषाढ़ का एक दिन, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, महाभोज। इसके बाद अगला क्वेश्चन है एक सौ बत्तीसवां क्वेश्चन। सूची एक में कथन दिए गए हैं, दूसरे में कहानी दिया गया है, मतलब इस कथन को आपको कहानी से मैच करना है। परिंदे, आकाशदीप, तीसरी कसम, चीप की दावत, इन कहानियों को आप पढ़ रहेंगे बहुत ही आसानी से आप इनको मैच कर पाएंगे। तो परिंदे, आकाशदीप, तीसरी कसम, चीप की दावत, इन सब कहानियों को आपको पढ़ना है। इसके बाद डॉक्टर तुलसीराम को छोटी उम्र में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की तरफ अनजाने में ही खींचने वाले तीन लोग कौन से कौन थे? तो मुर्दहिया करके जो इनकी जीवनी है इसको जब आप पढ़ेंगे आत्मकथा, तब आपको पता चलेगा, तो इसको आपको पढ़ना पड़ेगा। महात्मा ज्योतिबा ज्योतिराव फुले ने लड़कियों की शिक्षा के लिए पहला स्कूल कब खोला? तो ये आपको पढ़ेंगे तो पता चलेगा किताब को। इसके बाद सूची एक के साथ सूची दो का मिलान कीजिए। कविता की पंक्तियां दे दी गए लेफ्ट साइड में, राइट साइड में कविता दिया गया है। तो मैं आपको बार बार जोड़ देता हूं कि आप कविता को पूरा पढ़ेंगे तभी ऐसे प्रश्न बनेंगे। आजकल आपने देखा है कि अधिकांश प्रश्न किताबों के बीच से आ रहे हैं, टेक्स्ट बुक से आ रहे हैं। पहले जो परंपरा थी स्ट्रेट फॉरवर्ड जो क्वेश्चंस आते थे, आसान टाइप के आते थे, वह बहुत ही कठिन हो गया है। ugc net jrf निकालना बहुत ही कठिन है पहले की तुलना में। असंभव नहीं है, कठिन है। कठिन इस परिप्रेक्ष्य में कि आपको टेक्स्ट बुक को पढ़ना पड़ेगा, आपको टाइम देना पड़ेगा। तो ये जो पंक्तियां आ रही हैं लेफ्ट साइड में कविता की पंक्तियां दी गई हैं, राइट साइड में कविता से आपको मैच करना है। तो जब भी आप कविता पढ़ते हैं ध्यान से पढ़ें, है ना, और इनको तो आपको ब्रैकेट में लिख ही लेना है कि यह कब पूछा गया है, ठीक है ना। ये मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ आपको।
भारत भारती के वर्तमान उपखंड के, वर्तमान खंड के उपशीर्षकों के शीर्षक हैं। भारत भारती जब आप कविता पढ़ेंगे तो उसके जो वर्तमान खंड में कौन कौन से उप कौन कौन से शीर्षक हैं? भारतवर्ष की श्रेष्ठता, कृषि और कृषक, रईसों के सपूत, शुभकामना, धर्म की दशा। इस क्वेश्चन पेपर को आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं इस पैटर्न को बहुत ढंग से समझने के लिए। मैं इसका सिर्फ एक रिव्यू प्रस्तुत कर रहा हूँ, समीक्षा कर रहा हूँ। इसके बाद सूची एक के साथ सूची दो का मिलान कीजिए। यहाँ पर लेफ्ट साइड में लेखक का नाम दिया गया है और राइट साइड में एकांकी का नाम दिया गया है। लेखक हैं भारत भूषण अग्रवाल, कमलेश्वर, विष्णु प्रभाकर, उदय शंकर भट्ट। राइट साइड में नाटकों के नाम, एकांकी के नाम दिए गए हैं। लहर लौट गई, तुम्हें क्षमा नहीं करूंगा, आदिम युग और पलायन। मतलब लेखक और एकांकी को मैच कराना है आपको। निम्नलिखित कविता संग्रहों को उनके प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार पहले से बाद के क्रम में लगाइए। एक कविता संग्रह को जो भी जो भी कविता संग्रह आप पढ़ रहे हैं, ब्रैकेट में आप उनका ईयर ऑफ पब्लिकेशन, प्रकाशन का वर्ष जरूर लिखें किताब पढ़ते समय। कवि और लेखक का जो जीवन काल है वो भी लिखें और जो उनकी कृति है उसका प्रकाशन वर्ष जब भी नोट्स बना रहे हैं या किताब पढ़ रहे हैं, कहीं से भी ढूंढकर आप ऑथेंटिक बुक से वहाँ पर आप उसको जरूर लिखें। इसके बाद प्रथम प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित पत्रिकाओं को पहले से बाद के क्रम में लगाइए। इसी प्रकार किताबों का प्रकाशन कब हुआ? हिंदी प्रदीप, बिहार बंधु, भारत बंधु, हिंदुस्तान देश हितैषी। तो इस प्रकार एक सौ उनतालीसवां जो प्रश्न है वह समाचार पत्रों के प्रकाशन के बारे में है। तो समाचार पत्रों के संबंध में जब आप पढ़ते हैं तब कौन सा समाचार समाचार पत्र कब प्रकाशित हुआ, उसके संपादक, पहले संपादक कौन थे, कब उसकी शुरुआत हुई, अन्य संपादक कौन हुए और कौन से स्थान से वह पत्रिका या पत्र प्रकाशित हो रहा था, वह आपको ध्यान में रखना है, याद रखना है। इसके बाद एक सौ चालीसवां जो प्रश्न है वह है, काव्य में रहस्यवाद निबंध के लेखक कौन है? आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, नलिन विलोचन शर्मा और आचार्य रामचंद्र शुक्ल। जो स्ट्रेट फॉरवर्ड जो प्रश्न आ रहे हैं डायरेक्ट, वो तो आपके गलत होने ही नहीं चाहिए। और इसके बाद जो आपका जो दस प्रश्न होता है, तो एक सौ चालीस क्वेश्चन हो गए। बाद में जो आपके दस प्रश्न आते हैं उसमें दो अनुच्छेद आते हैं। एक अनुच्छेद में पांच प्रश्न रहेंगे और दूसरे अनुच्छेद में पांच प्रश्न रहेंगे। तो इस अनुच्छेद को कर पढ़कर, इस पैराग्राफ को पढ़कर बहुत ही आसानी से आप उत्तर दे सकते हैं। तो इस अनुच्छेद को जब, और ये अनुच्छेद वाला जो प्रश्न दस है, समझ लीजिए कि आपके लिए बोनस मार्क है, ये तो आपका गल, गलत होना ही नहीं चाहिए। तो पहले पैराग्राफ को आप ध्यान से पढ़ें, फिर प्रश्नों को पढ़ें, इसके बाद उसको गंभीरता से उस पर विचार करें, फिर उस पर उत्तर दें। तो इस प्रकार आज का हमारा यह लेक्चर, तो मैं सार संक्षेप में यह बता दूं कि इसकी तैयारी कैसे करनी है। आपको टेक्स्ट बुक को बहुत ध्यान से पढ़ना है, जो भी रचनाएं हैं उनके मुख्य पात्र कौन है, उनके कथन कौन से हैं, इनको भी ध्यान में रखना है। और खाली गाइड के भरोसे मत रखें, मत रहें, टेक्स्ट बुक को जरूर पढ़ें। और निश्चित रूप से यदि आपने मेरे लेक्चर को शुरू से अंत तक देखा होगा तब आप समझ गए होंगे कि परीक्षा का पैटर्न क्या है। इसी तरीके से यदि तैयारी करते हैं तो अभी जो परीक्षा होने वाली है अगस्त सितंबर में, उसमें या फिर दिसंबर वाले में आप जरूर इसको क्वालिफाई कर पाएंगे। आज का मेरा लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट लेकर जरूर बताएं। आप सबको उज्जवल भविष्य के लिए मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।